नमस्कार दोस्तों, A1 के स्टूडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत confusing topic, difference between line in, mic in and auxiliary in. तो लाइन सिग्नल क्या होता है, microphone सिग्नल क्या होता है, ऑक्सिलरी सिग्नल, तीन सिग्नल क्या क्या है और डिफरेंस क्या है तीनों में। क्या किसी एक में हम किसी को लगा सकते हैं, line in पोर्ट में क्या हम माइक डाल सकते हैं, या माइक पोर्ट में हम line in डाल सकते हैं, या ऑक्स में हम line in अगर डाल देंगे या ऑक्स में अगर mic in डाल देंगे तो क्या प्रॉब्लम होगा। मैं तीनों के बारे में क्रॉस करके बात करेंगे। अगर आपको जानना है तो आगे चलिए इस वीडियो में। तो इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही सिंपल है, यहाँ ये सब्सक्राइब रेड वाला बटन को दबाना है और उसके बाद ये घंटी वाला बटन को भी दबा देना है, ताकि मेरे जितने भी वीडियो आगे आए उसका नोटिफिकेशन चला जाएगा। और अब मेरा वीडियो अगर अच्छा लगता है तो जरूर आप सब्सक्राइब करिए। तो जल्दी से चलते हैं, आज की जो टॉपिक है वो जो कि line in है। तो पहले line-level जो सिग्नल है उसको क्या बोलेंगे। अब क्या होता है, line-level signal जो होता है 1 volt होता है, जो कि 1000 टाइम mic-level से बड़ा होता है। इसका मतलब है line-level जो होता है वो सबसे बड़ा होता है, मतलब line in जो होता है वो 2 volt तक होता है, 1 volt से 2 volt. उसके बारे में हम डिटेल जानेंगे। अगर आप इस पोर्ट में microphone घुसाते हैं, मैं आपको बता दूं, line in में अगर आप microphone डालेंगे तो होगा क्या, जैसे कि हमने बताया, तीनों के बारे में हम बताएंगे। पहले आप थोड़ा line-level के बारे में जान लीजिए कि line-level जो सिग्नल होता है 1 volt से 2 volt बहुत ज़्यादा होता है और microphone से ज़्यादा होता है। उसके बाद हम लोग microphone लेवल के बारे में जानते हैं। microphone लेवल जो होता है ये क्या होता है कि ये जब हम लोग बात करते हैं किसी पे तो एक microphone से एक वोल्टेज निकलती है, और जो कि मतलब 1000 volt के 10,000 टाइम से 1 volt के 1000 टाइम से 1 टाइम होता है, मतलब मिली वोल्ट में रहता है वो, तो बहुत ही चेंज रहता है। तो चलिए, इस बहुत स्मॉल रहता है, बहुत छोटा रहता है। अब ऑक्स क्या होता है, ऑक्स आप कहाँ पे देखते हैं? ऑक्स जो डीवीडी पे लगा रहता है, ऑक्स टेप रिकॉर्डर पे रहता है, सीडी प्लेयर पे ऑक्स रहता है, और आप कहीं पे भी आप देखेंगे आपके कार का जो डैशबोर्ड वहाँ पे भी ऑक्स लगा रहता है। ऑक्स मतलब एक ऑक्सिलरी सप्लाई है। ऑक्सिलरी लेवल मतलब ये line-level के आसपास है, लेकिन लाइन इनपुट जो होता है वो आपका बैलेंस रहता है, मतलब लेफ्ट राइट बैलेंस रहता है, लेकिन ये जो आउटपुट है इसका अनबैलेंस रहता है, बैलेंस नहीं रहता है। और इसलिए आप RCA connector, ये वाला देखिए RCA connector ऐसे लगा के आप कर सकते हैं, RCA connector लगा के और 1/4 phone plugs लगा के इसको लगा सकते हैं। microphone अगर देखिए इसमें अगर आप microphone लगाएंगे तो aux इनपुट पे तो microphone काम नहीं करेगा।
मैं आपको बता दूं क्यों नहीं काम करेगा। चलिए यहाँ पे और एक बार थोड़ा बैक जाते हैं, ये line-level पे चलते हैं पहले। ये line-level पे अगर आप ऑक्स डालेंगे तो चलेगा, ऑक्स पे अगर line in करेंगे तो चलेगा, लेकिन माइक चाहे line in में करिए या ऑक्स में करिए ये नहीं चल सकता। और एक चीज मैं बता दूं, अगर line in को आप माइक पे डाल देंगे तो होगा क्या, दो चीज होगा। अगर line in को डायरेक्ट आप माइक पे डालते हैं, line in ऑक्स दोनों अप्रोक्सीमेटली सेम है, ज़्यादा डिफरेंस दोनों में नहीं है, एक बैलेंस है, line in balance signal है और आउटपुट बैलेंस है line in का, और ऑक्स का अनबैलेंस है, बस इतना डिफरेंस है। वरना वोल्टेज जो आपका 2 volt अप्रोक्सीमेटली वो आस पास ही है दोनों। बाकी माइक का जो होता है, माइक बहुत जो वोल्ट होता है बहुत ही कम रहता है और वो सिग्नल बहुत ही कम रहता है। कितना वोल्ट रहता है मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, लेकिन बहुत कम रहता है। अगर आप line in का सिग्नल को लेके, line in वाला एक मिक्सर का line in को लेके अगर आप mic in में डाल देंगे तो आपकी दो दिक्कत आ सकती है। पहली बात है, mic in का जो कार्ड रहेगा वो जल सकता है, क्योंकि वो मिली वोल्ट के लिए बनाया गया है वो कार्ड, साउंड कार्ड, तो वो जल सकता है। या बहुत जगह पे ऐसी भी होता है कि अगर वो थोड़ा अच्छा खासा अगर वो पोर्ट है तो वो line in सिग्नल को ले लेता है, कभी कभी ले भी लेता है। तो बहुत बार मैं देखा हूँ कि कभी कभी अच्छा खासा मोबाइल का अगर आप डायरेक्ट line in जो मिक्सर का आउट को अगर आप डायरेक्ट डाल देंगे mic in में तो ले लेता है कभी कभी, लेकिन उससे एक दिक्कत है कि माइक का पोर्ट जलने के चांसेस है। तो चलिए वोल्टेज के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं, कितना वोल्टेज है। तो देखिए माइक लेवल, अगर माइक प्री आप लगाते हैं तो वो line-level का सिग्नल आ जाएगा, और एम्पलीफायर लगाएंगे लाइन पे तो स्पीकर बजेगा। तो चलिए ये समझ में नहीं आ रहा है, वोल्टेज तक चलते हैं, वोल्टेज कैसा है। तो ये सिग्नल लेवल कैसा है, देखिए माइक लेवल जैसे हमने बताया था कि बहुत ही कम है, 5 से 50 मिली वोल्ट जैसे बोला था कि, और line-level देखिए कितना बड़ा है, 50 मिली वोल्ट से 2 वोल्ट तक। ये line-level का सिग्नल 2 वोल्ट उसमें आता है। अगर 2 वोल्ट को आप 50 मिली वोल्ट में घुसा देंगे तो होगा क्या, और अगर इसको आप गलती से इसके पोर्ट में डालेंगे तो क्या, इसको 2 वोल्ट चाहिए इस पोर्ट को चलने के लिए, आप उसमें 5 वोल्ट मिली वोल्ट देंगे तो क्या चलेगा, छोटा सा सिग्नल है, उसमें क्या उखाड़ लेगा वो अपना। तो इसीलिए line-level थोड़ा ज़्यादा रहता है और माइक लेवल थोड़ा कम रहता है। और स्पीकर लेवल आप देखिए 50 से 100 वोल्ट तक रहता है। तो ये आप सिग्नल के बारे में, और जो ऑक्स रहता है वो लाइन के आसपास रहता है, लेकिन बस ऑन बैलेंस रहता है। तो आपको थोड़ा बहुत पता हो गया होगा कि line in क्या है, mic in क्या है और aux in क्या है। बस इतना सी है ये आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर हम लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को और सब्सक्राइब करें चैनल को।
ये पूरा है, ये आप देख सकते हैं हमारे A1 के स्टूडियो। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले हफ्ते। हमारे वीडियो देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत, स्वच्छ भारत। नमस्कार।